Hello students, welcome back to the channel Dinesh sir. बच्चों आपको बता दूं कि जैसे प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आई थी जनरल मेरिट लिस्ट, वैसे ही जो फाइनल जनरल मेरिट लिस्ट है वो जब 30 अगस्त को आपका कॉलेज अलॉटमेंट होने वाला होगा उसके कुछ देर पहले ही इस वेबसाइट पर रिलीज करेंगे। ऐसा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 30 अगस्त के जो 3 बजे के टाइम पर आपको कॉलेज अलॉटमेंट होगा उसके पहले फाइनल मेरिट लिस्ट रिलीज करेंगे और वो लगभग सेम होती है प्रोविजनल मेरिट लिस्ट के, उसमें जिसने करेक्शन के लिए अप्लाई किया होगा उसको करेक्शन मिल जाएगा। तो अभी जो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज है कि सर मेरा पार्ट टू का फॉर्म लॉक्ड है या नहीं है, मेरा पार्ट टू लॉक नहीं दिखा रहा है, ऐसा टेंशन मतलब मैंने आज वीडियो डाला था, वो देख लो कि आपका पार्ट टू लॉक है या नहीं, वो कैसे चेक करना है। और फाइनल जनरल मेरिट लिस्ट की कोई ज़रूरत नहीं है देखने की, और वैसे भी वो तीस अगस्त को ही आएगा सुबह, आपको सीधा कॉलेज अलॉटमेंट का इंतजार करो तीन बजे। अभी कुछ नए नोटिस आए हैं वेबसाइट पर, वो जान लो क्या है। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि हमने पार्ट टू नहीं भरा और पार्ट टू फॉर्म अब नहीं भर पा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे पार्ट वन भी नहीं भरे थे। तो स्टूडेंट आज की जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग तीस अगस्त तक जो पार्ट वन का Form Filling स्टॉप कर दिया गया, पार्ट टू का भी Form Filling, student रजिस्ट्रेशन सब कुछ स्टॉप है। जिन बच्चों ने पार्ट वन या रजिस्ट्रेशन या पार्ट टू नहीं किया है, ऐसे बच्चों के लिए जो रेगुलर राउंड टू शुरू होने के पहले, यानी जैसे कि इकतीस अगस्त को जिसका भी नाम कॉलेज अलॉट होगा जिसके भी नाम से, उनको इकतीस अगस्त से तीन सितंबर तक कॉलेज में जाके एडमिशन लेना है। और तीन सितंबर के बाद रेगुलर राउंड टू के लिए जब Form Filling स्टार्ट होगी तो जिन स्टूडेंट ने पार्ट वन का फॉर्म नहीं भरा है वो लोग पार्ट वन का फॉर्म भी भर पाएंगे, और जिसने पार्ट टू का फॉर्म नहीं भरा है वो पार्ट टू का फॉर्म भी भर पाएंगे। और जिसने पहले से सब भरा था, लॉक रखा था, वो चाहे तो अपना पार्ट टू का फॉर्म मॉडिफाई भी कर सकता है, नए कॉलेजेस ऐड कर सकते हैं, उसमें से पहले जो कॉलेजेस थे उसको डिलीट कर सकते हैं, किसी कॉलेज का प्रेफरेंस चेंज कर सकते हैं, और अगर उसे कुछ चेंज नहीं करना तो वो वैसे भी रख सकते हैं। यानी कि पहली लिस्ट का जब एडमिशन हो जाएगा तीन सितंबर तक, तब part one and part two के फॉर्म फिर से खुल जाएंगे, आप लोग अपने पार्ट वन पार्ट टू में दोनों में मॉडिफिकेशन कर सकते हैं बच्चों। अभी कोटा एडमिशन जो हुए थे माइनॉरिटी, इन हाउस और मैनेजमेंट, इसमें से इन हाउस कोटा जो है वो अभी स्टॉप कर दिए गए हैं। जो माइनॉरिटी और मैनेजमेंट के कोटा एडमिशन्स हैं वो रेगुलर राउंड के दौरान भी चालू रहेंगे। मतलब अगर आप माइनॉरिटी में हैं तो आप माइनॉरिटी कॉलेजेस में डायरेक्ट विजिट कीजिए, उनके अलग से राउंड होंगे माइनॉरिटी राउंड। ये जो रेगुलर राउंड है इसके अलावा वो डायरेक्ट एडमिशन भी लेते हैं माइनॉरिटी स्टूडेंट का। तो माइनॉरिटी या मैनेजमेंट कोटा के जो राउंड शुरू रहेंगे। और आपको कहा गया है कि टाइम टेबल जो है समय समय से पढ़ते रहिए। टाइम टेबल कहाँ आएगा, देखो यहाँ पर ये जो एडमिशन शेड्यूल है यहाँ पर दस अगस्त को टाइम टेबल आया था, अभी जो है लेटेस्ट टाइम टेबल धीरे धीरे यहाँ पर आएगा। फिलहाल तीन तारीख तक का टाइम टेबल आया हुआ है। ओके, तो बस यही जानकारी थी। जो बच्चे बोल रहे थे कि सर मैंने पार्ट वन पार्ट टू नहीं भरा, उनको पार्ट वन और पार्ट टू भरने के लिए चार तारीख से उनके लिए जो लॉगिन खुल जाएगा। ज़रा भी टेंशन मत लो। और मैंने क्या बताया, फाइनल जनरल मेरिट लिस्ट जो है अभी नहीं आएगी, तीस अगस्त को जब लिस्ट लगने वाली होगी यानी कॉलेज अलॉट होने वाला होगा उसके कुछ देर पहले निकालेंगे। वो लगभग प्रोविजनल मेरिट लिस्ट को सेम ही होती है। आज के वीडियो में इतनी ही जानकारी, और जब भी कोई लेटेस्ट अपडेट आएगा मैं आपको देते रहूँगा, लेकिन उसके लिए आप बेल आइकन दबा के रखो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ताकि आपको सारे अपडेट जो है आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन के फॉर्म में आते रहें। ओके, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone.